नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को लाइक कीजिए। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जान रहे हैं, 2 सितंबर 2018 को बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है और रात्रि 9 बजे बुध, जो कि अभी तक आपकी कुंडली में आठवें भाव में विराजमान है, अब नौवें भाव में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर सूर्य पहले से ही मौजूद हैं। अब सूर्य और बुध एक साथ हो जाएंगे तो यो बुधादित्य योग बनेगा और ये बुधादित्य योग राजसी योग है। आपको इस योग का पूरा फायदा उठाना है और यहाँ पे बुध 2 सितंबर 2018 से 19 सितंबर तक आपको बहुत अच्छा समय मिल रहा है। आप इस समय का पूरा फायदा उठाइए। यहाँ पर नौवें भाव में सूर्य बुध बैठने से भाग्योदय होगा और आपके रुके हुए सारे काम भी पूरे होंगे। कोर्ट कचहरी मुकदमे में विजय की प्राप्ति होगी। आपको विदेशियों से भी लाभ होगा और साथ ही साथ आपको ससुराल पक्ष से, आपकी पत्नी से, घर वालों से, हर तरफ से, चारों दिशा से आपको हर तरफ से अच्छी समाचारों की प्राप्ति होगी। हम बतलाते हैं कि आप धनु राशि वालों के लिए कुंडली में बुध की क्या स्थिति होती है, बुध कैसा प्रभाव देता है। देखिए धनु वालों, आपकी बुध के बिना ना तो आपकी शादी होती है और ना ही आपका करियर और ना ही रोजगार स्थिर होता है। बुध कमज़ोर अगर आपकी कुंडली में है, मैं अभी की बात नहीं कर रही हूँ, मैं आपकी कुंडली की बात कर रही हूँ, धनु राशि की बात कर रही हूँ, तो वैवाहिक जीवन में समस्या आ जाती है। बुध को मजबूत करने के लिए ढेर सारे आपको हरे वृक्ष लगानी चाहिए और उसकी देखभाल करनी चाहिए। लेकिन अभी जो स्थिति बन रही है उसे आप ठीक करने के लिए ये आपका जो भाग्योदय वाला वक्त है, आप इसका पूरा लाभ उठाइए। अब हम बतलाते हैं आपको कि ये बुधादित्य योग बनता कैसे है और इसका क्या महत्व है। दोस्तों, वैसे तो बुधादित्य योग ज़्यादातर कुंडलियों में या फिर बहुत सारी कुंडलियों में होता है। ये योग काफ़ी प्रबल भी होता है और इसका निर्माण तब होता है जब सूर्य और बुध कुंडली में एक साथ बैठे हुए हों। यदि कुंडली में यह योग है, जैसा कि अभी आपकी कुंडली में बन रहा है, तो व्यक्ति को मान सम्मान और धन की प्राप्ति अवश्य ही होती है और व्यक्ति अत्यंत पराक्रमी होता है, अत्यंत साहसी होता है।
अभी जैसा कि ये आपकी बुधादित्य योग बनेगा कुंडली में 2 सितंबर से 19 सितंबर के बीच, आप इसका पूरा फ़ायदा कैसे उठाएं? सूर्योदय के पहले आप उठिए, साफ सुथरे सलीके से रहिए, साथ ही देर रात तक जागने से बचें और सुबह देर से उठने से भी बचें। नहाने में लापरवाही ना करें, वरना इस योग का आपको पूरा लाभ नहीं मिल पाएगा। आप चाहें तो इस योग को और प्रबल करने के लिए ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः। वैसे धनु राशि वाले ओम बुम बुधाय नमः का जप ऐसे भी अपने आम जीवन में भी कर सकते हैं, इनको फ़ायदा ही होगा, नुकसान तो होगा ही नहीं। ओम बुम बुधाय नमः का जप करने से आपका कैरियर, रोजगार और धन संबंधी जो भी परेशानी है वो मुश्किलें दूर हो जाएंगी। धन्यवाद दोस्तों, हम फिर मिलेंगे।